हाय दोस्तों, स्वागत है आपका passion competition में। सीटेट के प्रीवियस ईयर पेपर के सीरीज में हम लोग आज डिस्कस करेंगे 17 जनवरी 2022 के हुए सीटेट के पेपर को। इसमें हम लोग सीटेट के EVS पोर्शन को डिस्कस करेंगे। इसके पहले चैनल पर जितने भी सीटेट के प्रीवियस ईयर पेपर कराए गए हैं उन सब का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जिन्होंने न देखा हो जाकर देख सकते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर 61 से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 61 है, राजमा चावल और छोले भटूरे किस राज्य के सामान्य लोगों का सर्वप्रिय भोजन है? तो कहाँ के लोग सबसे ज़्यादा राजमा चावल और छोले भटूरे खाना पसंद करते हैं? तो पंजाब के लोग खाना पसंद करते हैं। इसके अलावा गुजरात के लोग ढोकला खाना पसंद करते हैं तथा छत्तीसगढ़ के लोग फरा एवं बफौरी खाना पसंद करते हैं तथा उत्तराखंड के लोग लेमन राइस खाना पसंद करते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर 62 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 62 है कि 26 जनवरी 2001 को भुज में भूकंप के झटके लगे थे। भुज किस राज्य में स्थित है? तो इसके पहले 22 जनवरी का जो हम लोग पेपर डिस्कस किए तो वहाँ पर भी क्वेश्चन रिपीट हुआ था, ठीक है। तो जो भुज में भूकंप के झटके लगे थे वह आपके गुजरात राज्य में स्थित है और यहाँ पर जब भूकंप आया था तो काफ़ी ज़्यादा लोगों की जानें चली गई थी, इसमें लगभग बीस हज़ार लोगों की जानें गई थी और उस दिन स्वतंत्रता दिवस का दिन था। आइए क्वेश्चन नंबर 63 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 63 है, नीचे दिए गए किस राज्य के गांव में अधिकांश घर मजबूत बांस के खंभों पर धरती से लगभग तीन से साढ़े तीन मीटर ऊंचे पर बनाए जाते हैं तथा इन घरों की छतें ढालू और फर्श और दीवारें लकड़ी की बनी होती हैं। तो यह कहाँ के घरों की विशेषता है? तो यह आपके असम के घरों की बात हो रही है, ठीक है। असम राज्य के गांव में अधिकांश घर मजबूत बांस के खंभों पर धरती से लगभग तीन से साढ़े तीन मीटर ऊंचे बने होते हैं। इन घरों की छतें ढालू एवं फर्श और दीवारें लकड़ी की बनी होती है। इन घरों के खंभे अत्यंत मजबूत होते हैं ताकि बाढ़ आने पर इन घरों को कोई नुकसान न होने पाए, क्योंकि असम में आपके बाढ़ बहुत ज़्यादा पाए जा, बहुत ज़्यादा आते हैं। इस वजह से यहाँ पर घरों का जो डिजाइन होता है कुछ इस प्रकार से किया जाता है ताकि जब बाढ़ आए तो बहुत ज़्यादा क्षति न होने पाए। आइए क्वेश्चन नंबर 64 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 64 है, नई दिल्ली रेलवे स्टेशन और कानपुर रेलवे स्टेशन के बीच की दूरी 432 किलोमीटर है। कोई ट्रेन 16 दिसंबर 2021 को इक्कीस बज के पैंतालीस मिनट पे कानपुर से प्रस्थान करके नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर 17 दिसंबर 2021 को पाँच बज के पैंतालीस मिनट पर पहुंचती है। इस यात्रा में ट्रेन की औसत चाल है। औसत चाल पूछ रहा है आपसे, तो औसत चाल बराबर क्या होता है? आपका औसत चाल बराबर होता है औसत दूरी बट्टा औसत समय, ठीक है। तो औसत चाल बराबर क्या हो जाएगा आपका दूरी बट्टा समय। तो यहाँ पर देखिए हमें दूरी तो दिया है कितना, 432 किलोमीटर, समय निकाल लेते हैं। 16 दिसंबर को कितने बजे चला है आपका, इक्कीस बज के पैंतालीस मिनट पे चला है, ठीक है। तो एक दिन में टोटल 24 घंटे होते हैं, 24 घंटे में से अगर हम लोग इक्कीस बज के पैंतालीस मिनट घटा देंगे तो कितना बचेगा हमारा, यहाँ पर देखिए 15 और यहाँ पर कितना बचेगा आपका 2, ठीक है, तीन में से एक गया 2, तो यहाँ पर यानी कि आपका बचा दो घंटा पंद्रह मिनट। अगर जिनको न समझ में आ रहा हो यहाँ पर कैसे घटा है तो जान लीजिए, यहाँ पर जो 24 घंटा लिखा है इसी को हम लोग 30 घंटा साठ मिनट लिख सकते हैं। तो जीरो में से पाँच गया, दस में से पाँच गया पाँच, और यहाँ पर पाँच में से चार गया एक, ठीक है। और यहाँ पर तीन में से तो एक जाएगा तो कितना आएगा आपका दो, तो दो घंटा पंद्रह मिनट बच गया। यानी कि सोलह दिसंबर को ट्रेन कितना चला है, दो घंटा पंद्रह मिनट, तथा सत्रह दिसंबर को कितना चला है, पाँच घंटा पैंतालीस मिनट। दोनों को जोड़ लीजिए तो कितना आ जाएगा यहाँ पर पाँच पाँच दस, चार एक पाँच एक छः, और यहाँ पर कितना हो जाएगा आपका पाँच दो सात, ठीक है, सात घंटा साठ मिनट, यानी कि टोटल कितना आठ घंटा, ठीक है। तो आठ घंटा ट्रेन चला है और कितना दूरी तय किया है चार सौ बत्तीस। तो चाल निकालने के लिए क्या करेंगे, दूरी बट्टा समय, तो चार सौ बत्तीस बट्टा क्या करेंगे आठ, डिवाइड करवाइए तो कितना जाएगा आठ पाँच चालीस, फिर आठ चौका बत्तीस, चौवन किलोमीटर प्रति घंटा आ गया है, ठीक है। किंतु जो आंसर दिया है हमें मीटर पर सेकेंड में दिया है, तो इसको मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, पाँच बट्टा अट्ठारह से गुणा कर देंगे, अट्ठारह कम अट्ठारह अट्ठारह तिया चौवन, तीन पच्चे पंद्रह, यानी कि कितना जाएगा आपका पंद्रह मीटर पर सेकेंड। तो ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा। आइए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव पे कक्षा पाँच की पर्यावरण अध्ययन की एनसीईआरटी की पाठ्य पुस्तक में छपे गोलकोंडा के किन के किले के मानचित्र में पैमाना इस प्रकार दिया गया है। पैमाना एक सेंटीमीटर इक्वल टू एक सौ दस मीटर। आपका एक सेंटीमीटर कितने के बराबर दिया है, एक सौ दस मीटर के। यदि इस मानचित्र पर फतेह दरवाजा और पतन चेरू दरवाजे के बीच की मापी गई दूरी पंद्रह दशमलव पाँच सेंटीमीटर है तो इन दरवाजों के बीच की कम से कम वास्तविक दूरी है, ठीक है, उनके बीच की कम से कम वास्तविक दूरी निकालनी है। तो एक सेंटीमीटर बराबर दिया है आपका 110 मीटर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे आप, पंद्रह दशमलव पाँच सेंटीमीटर बराबर कितना हो जाएगा, पंद्रह दशमलव पाँच और गुणे कितना हो जाएगा 110, ठीक। तो यहाँ पर जब गुणा करेंगे तो जीरो से गुड़ा इसमें करेंगे तो दशमलव हट जाएगा तो ग्यारह पचे पचपन, फिर ग्यारह पचे पचपन पचपन पाँच साठ, फिर ग्यारह एक में ग्यारह ग्यारह छः सत्रह, यानी कि सत्रह सौ पाँच आ गया, ठीक है। किंतु आंसर आपका कितने में दिया है, किलोमीटर में दिया है। तो किलोमीटर में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें एक हज़ार से डिवाइड करवा देंगे, एक हज़ार से डिवाइड करवाएंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, दशमलव तीन अंक पे लग जाएगा। जितने से भाग देते हैं उतने अंक पर दशमलव लगता है। जैसे अगर हम इसी में दस से भाग देते हैं तो यहाँ पर दशमलव लगता है, कहाँ, यहाँ पर अगर सौ से भाग देते हैं तो दो अंक पे दशमलव लगता है, किंतु एक हज़ार से भाग देंगे तो तीन अंक पे आपका दशमलव लग जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, एक दशमलव सात जीरो पाँच, तो तीसरा सही हो जाएगा, एक दशमलव सात जीरो पाँच, ठीक है। आइए तो देखते हैं next question. Question number sixty six है, मुक्तापुर पोचमपल्ली जिले का एक गांव है। इस जिले के ज़्यादातर परिवार बुनकर हैं और उनके द्वारा बुने गए कपड़ों को पोचमपल्ली कहते हैं। यह जिला किस राज्य का भाग है? तो यह जिला किस राज्य का भाग है? यह तेलंगाना का भाग है आपका। मुख्तारपुर पोचमपल्ली तेलंगाना राज्य के पोचमपल्ली जिले पोचमपल्ली जिले का ही एक गांव है और इस जिले के जो ज़्यादातर परिवार हैं वह बुनकर हैं, जिनके द्वारा बुने गए कपड़ों को पोचमपल्ली कहते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन है, नीचे दिए गए किस एक शहर में केवल एक प्रकार के ही वृक्ष दिखाई देते हैं? तो वह है आपके आबू धाबी में। आबू धाबी आबू धाबी में एक प्रकार के खजूर के वृक्ष दिखाई देते हैं। आबू धाबी संयुक्त राज्य अमीरात, जिसे यूएई कहते हैं, की राजधानी है और खजूर यहाँ का लोकप्रिय फल है, ठीक है। अबू धाबी का सबसे लोकप्रिय फल क्या है? तो वह है आपका खजूर। आइए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट देखते हैं। सिक्सटी एट है कि भोपाल गांधीनगर के ठीक पूर्व में है तथा बेंगलुरु भोपाल के ठीक दक्षिण में है। बेंगलुरु के सापेक्ष गांधीनगर की दिशा है। तो जब हम भारत का मैप बनाते हैं, ठीक है, तो आपका कुछ इस तरह से होता है। यहाँ पर मान लीजिए इस वाले को उतना ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं है, तो यहाँ पर हमारा क्या रहता है, गुजरात होता है और गुजरात से ही सटा हुआ यहाँ पर मध्य प्रदेश होता है और इसी के नीचे यहाँ पर हमारा कर्नाटक होता है। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु होती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कह क्या रहा है क्वेश्चन में कि भोपाल गांधीनगर के ठीक पूर्व में है। अगर हम डायरेक्शन खींचे तो हमारा कुछ इस प्रकार से होता है, इधर पूरब होता है, इधर पश्चिम होता है, इधर उत्तर होता है और इधर दक्षिण होता है। तो अगर गांधीनगर यहाँ पर है तो गांधीनगर के पूर्व में देखिए यहाँ पर क्या है, आपका भोपाल है, ठीक। और फिर कह रहा है कि बंगलुरु भोपाल भोपाल के ठीक दक्षिण में है। अगर बंगलुरु यहाँ पर है तो यह क्या है, भोपाल के ठीक दक्षिण में है, ये भी सही है। तो फिर पूछ रहा है कि बंगलुरु के सापेक्ष गांधीनगर की दिशा, यानी कि इसके सापेक्ष इसकी दिशा पूछ रहा है हमसे। तो यह देखिए उत्तर हो जाएगा यहाँ से और यह क्या हो जाएगा पश्चिम, तो इन दोनों के बीच में है तो यह क्या हो जाएगा उत्तर पश्चिम में। तो बंगलुरु के सापेक्ष गांधीनगर की दिशा क्या हो जाएगी उत्तर पश्चिम, तो ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा। आइए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन देखते हैं। पीतल या ब्रास के विषय में निम्नलिखित में से सही कथन चुनिए। तो सही कथन कौन सा होगा आपका, तो वह हो जाएगा आपका कि यह कापर और जस्ता का मिश्र धातु है। आइए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी देखते हैं। हमारे देश में एक ऐसा राज्य है जहाँ के लोग नारियल और टैपियोका को अपने घर के आंगन में उगाते हैं और इन दोनों का उपयोग करते हैं करके अपना स्वादिष्ट भोजन तैयार करते हैं, यह राज्य है। तो यहाँ पर भी टैपियोका की बात करें, इसके पहले भी हमने जितने भी सीटेट के पेपर किए हैं करवाए हैं, मैक्सिमम पेपर में टेपियोका का जिक्र हुआ है। जहाँ पर भी टेपियोका आए तो वह कहाँ पर पाया जाता है आपके केरल में। ठीक है, केरल राज्य के लोग नारियल और टेपियोका को अपने घर के आंगन में उगाते हैं और इन दोनों का उपयोग करके वह अपना स्वादिष्ट भोजन तैयार करते हैं। तो बी आपका दूसरा सही हो जाएगा, केरल। आइए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन है कि चांगपा आदिवासी आदिवासी लोग हैं पर्वतों पर रहते हैं। ये बड़े तिकोनी आकृति के टेंटों का उपयोग रहने के लिए करते हैं जो उन्हें अत्यधिक ठंड से बचाते हैं। इन टेंटों का डिजाइन है, तो इन टेंटों का जो डिजाइन होता है कैसा होता है, वह होता है लगभग एक हज़ार वर्ष से भी पुराना। चांगपा लद्दाख क्षेत्र के प्रमुख आदिवासी लोग हैं। यह तिब्बती मूल का बंजारा नामक एक समुदाय है जो लद्दाख क्षेत्र के चांगथंग क्षेत्र में निवास करते हैं। ये पर्वतों पर रहते हैं तथा रहने के लिए बड़े तिकोनी आकृति के टेंटों का उपयोग करते हैं जो उनको अत्यधिक ठंडी से क्या करता है, रक्षा करता है। और इन टेंटों को रेबो कहा जाता है। इन टेंटों का डिजाइन लगभग एक हज़ार वर्ष से भी पुराना है। आइए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू देखते हैं। हमारे देश में राज्यों की संख्या कितनी है? तो यह लगभग सभी बच्चों को पता होगा कि 28 है। अगर यहीं पर केंद्र शासित राज्यों की पूछे तो वह कितनी संख्या है, वह है आपका आठ। और जो नवीनतम अट्ठाईसवां राज्य है वह तेलंगाना है। और जो नवीनतम दो केंद्र शासित प्रदेश बने हैं तो वह है आपका जम्मू कश्मीर और लद्दाख। आइए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री है, नीचे दिए गए उन तीन राज्यों के एक समूह को चुनिए जिसके सभी राज्यों के समुद्र तट बंगाल की खाड़ी पर हैं। तो अगर हम दक्षिण भारत का मैप बनाएं तो कुछ इस प्रकार बनता है। इधर आपका पड़ता है बंगाल की खाड़ी और इधर होता है आपका अरब सागर। ठीक है, तो आपके जो बंगाल की खाड़ी के किनारे बसने वाले राज्य हैं तो यहाँ पर आपका उड़ीसा बसता है, यहाँ पर आपका उड़ीसा है और इसी के आगे यहाँ पर पश्चिम बंगाल है और इधर आपका आंध्र प्रदेश और इधर आपका तमिलनाडु है। ठीक है, तो ये सब कहाँ बसते हैं आपके बंगाल की खाड़ी पे। तो कौन कौन सा सही हो जाएगा आपका? उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, ये सब कहाँ बसते हैं आपके? बंगाल की खाड़ी के किनारे बसते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर है कि चेराव कहाँ का लोक नृत्य है? तो ये भी मैक्सिमम बार रिपीटेड क्वेश्चन है, बाईस जनवरी वाले में भी पूछा गया था। तो यह मिजोरम के लोगों का प्रमुख नृत्य है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव है, हमारे देश में एक ऐसा क्षेत्र है जो ऊंचा, सूखा और समतल है और ठंडे रेगिस्तान के नाम से जाना जाता है। यहाँ वर्षा बहुत ही कम होती है। यहाँ बर्फ से ढके पर्वत और सूखे ठंडे सपाट मैदान है। यह क्षेत्र कहाँ का भाग हो सकता है? तो यह आपके लेह और लद्दाख का भाग होता है। ठीक है, कहाँ का? लेह और लद्दाख का। लेह और लद्दाख हमारे देश का एक ऐसा क्षेत्र है जो ऊंचा, सूखा और समतल है और ठंडे रेगिस्तान के नाम से जाना जाता है। यहाँ वर्षा बहुत ही कम होती है। यहाँ बर्फ से ढके पर्वत एवं सूखे ठंडे सपाट मैदान है। लद्दाख को भारत सरकार ने केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया है। ठीक है, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों। ईवीएस के बचे हुए पंद्रह क्वेश्चंस को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।